Hello everyone, welcome to Sports Tak. मैं हूं खुशी गुप्ता। इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के दौरे में ओडीआई की शुरुआत होगी कल से। कल पहला ओडीआई मैच खेला जाएगा जिसकी कप्तानी करेंगे KL RAHUL. तो सबसे पहले आपको बता दें कि DEEPAK CHAHAR जो कि स्क्वाड का हिस्सा थे वो पर्सनल मेडिकल इश्यूज की वजह से नहीं खेल पाएंगे और उनकी रिप्लेसमेंट में आए हैं आकाशदीप। आज KL RAHUL PRESS CONFERENCE के लिए आए और उन्होंने क्या कुछ कहा है, चलिए आइए एक बार उस पर नजर डालते हैं। तो सबसे पहले उन्होंने बात की रिंकू सिंह की, the star Rinku Singh, the finisher Rinku Singh. उन्होंने रिंकू सिंह की जर्नी आईपीएल से फिर डोमेस्टिक की और अब यहां वो कैसा परफॉर्म कर रहे हैं इस पर बात की। उन्होंने कहा आईपीएल में जिस कामनेस के साथ, जिस फ्रेशनेस के साथ वो खेल रहे थे वो एक काबिलियत तारीफ है। डोमेस्टिक में भी उनका प्रदर्शन बहुत जबरदस्त रहा है और इस सीरीज में भी उनको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। तो जी कल के स्क्वाड में रिंकू सिंह तो आपको खेलते नजर आएंगे। KL RAHUL से जब क्लियरली उनके ओडीआईज में रोल के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि वो ओडीआईज में टीम के लिए विकेट कीपिंग भी करेंगे और मिडिल ऑर्डर बैट्समैन की तरह खेलेंगे। उन्होंने कहा कि टेस्ट में भी वो ये रोल अदा करने के लिए बिल्कुल तैयार है। उन्होंने कहा कि टीम को जिस भी रोल में उन्हें उनकी जरूरत पड़ेगी वो वहां पर जरूर खेलेंगे। जब उनसे T20 आई के बारे में पूछा गया तो वो उन्होंने कहा कि बिल्कुल वो तैयार है विकेट कीपिंग के लिए वहां पर भी, और उन्होंने कहा कि वो ज्यादा से ज्यादा मैचेस खेलना चाहते हैं। अब आप जानते हैं कि ओडीआई में KL RAHUL ओपन करते थे, फिर ROHIT शर्मा जब आए तो उनकी जगह वहां नहीं बन पाई और फिर वो मिडिल ऑर्डर में खेलने लगे। टेस्ट की बात करें तो टेस्ट में भी वो ड्रॉप हो गए थे अपनी परफॉर्मेंस की वजह से। तो उन्होंने अब यही कहा है कि मैं बहुत खुश होऊंगा न्यू रोल्स ट्राई करने में, और जिस तरह से उनका वर्ल्ड कप में भी प्रदर्शन रहा है, क्या पता अब ओडीआई में KL RAHUL एक दावेदार हो कप्तानी के लिए। इसके बाद उन्होंने यंगस्टर्स को क्या कुछ कहा है, उन्होंने कहा कि don't think a lot will change as to how we want to play ODI cricket. उन्होंने कहा ज्यादा सोचना, सोचने से जिस तरह की हम ओडीआई क्रिकेट खेलते हैं उसमें कुछ बदलाव नहीं होगा। यंगस्टर्स की बात करें तो उन्हें उनका टाइम देना होगा। अगर आप उनसे उम्मीद करें कि वो आकर ROHIT या VIRAT की तरह खेलने लग जाएंगे तो वैसा नहीं होता है। उनको अपना टाइम चाहिए ग्रूमिंग के लिए, इसलिए उनको मौके मिलने चाहिए। जब उनसे सवाल पूछा गया कि इनएक्सपीरियंस्ड बॉलिंग आपके पास इस, अ, दौरे पर इनएक्सपीरियंस्ड बॉलिंग है, तो उन्होंने कहा नहीं, मैं ये बिल्कुल नहीं मानता कि हमारे पास इनएक्सपीरियंस्ड बॉलिंग है, क्योंकि सारे ही players आईपीएल खेलते आए हैं और आईपीएल में प्रेशर को हैंडल करते आए हैं, तो उन्हें पता है हर मैच को किस तरह निकालना है। उनको बहुत ज्यादा एक्सपोजर मिला है आईपीएल में और वो हैंडल कर सकते हैं हर सिचुएशन को, हर प्रेशर को, और उन्होंने जबरदस्त खेला भी है। अब देखते हैं इस सीरीज में कैसा रहेगा इंडिया के लिए, क्योंकि KL RAHUL ने जब पिछली बार साउथ अफ्रीका के दौरे में कप्तानी की थी और एज ओपनर खेले थे तब वहां टीम इंडिया हारी थी, लेकिन उम्मीद है यहां पर साउथ अफ्रीका के खिलाफ टीम इंडिया ये सीरीज जीतेगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें इस वीडियो पर और फीडबैक दें।
The Sports Tak dot com हमारी वेबसाइट है, वहां पर भी जाएं आप डिटेल्स के लिए और सारे एनालिसिस के लिए। Sports Tak हमारी ऐप है जहां पर जाकर आप बहुत सारे आर्टिकल्स वगैरह देख सकते हैं। बाकी ऐसे ही पसंद करते रहे, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।
मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए Sports Tak ऐप।